नमस्कार मित्रों, मैं हूं तांत्रिक चंदन शास्त्री। आप सभी को मेरे Tantra Mantra Tone Totke चैनल में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, मैं आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि जुए में हारा हुआ पैसा जीतने का अनमोल टोटका। आप जुए में अगर आप लाखों रुपया हार चुके हैं, करोड़ों रुपया हार चुके हैं और जुआ का ऐसा लत आपको पकड़ लिए है ताकि उसकी दलदल से आप निकल नहीं पा रहे हैं और आप जुए में फिर से हारा हुआ पैसा को अगर वापस पाना चाहते हैं तो आप ये टोटका को जरूर आजमाएं। अगर इस टोटके को अगर आप आजमा लेते हैं तो जुआ में हारा हुआ पैसा आपको 100% आपको वापस मिल जाएगी और आप पूरी तरह से जो है फिर से आप जो है अपने जीत को हासिल कर सकते हैं, अपने मुकाम को हासिल कर सकते हैं इस टोटके के माध्यम से। मित्रों, इंसानी फितरत ऐसा है कि हर इंसान आज चाहते हैं कि हर मनुष्य चाहते हैं कि रातों रात हम अरबपति बन जाए, रातों रात हम करोड़पति बन जाए और रातों रात जो है हमारा किस्मत चमक जाए। तो उसके लिए क्या करते लोग, अपने मेहनत को छोड़ करके लॉटरी, सट्टा, जुआ में पैसा लगा देते हैं और जुआ का लत पकड़ लेते हैं और अंत में यह होती है कि पूरी तरह से वो हार जाते हैं, किस्मत साथ नहीं देता है और आपकी पैसा डूब जाता है। तो आप हमेशा व्याकुल रहते हैं, परेशान रहते हैं कि हमारे हारा हुआ पैसा को कैसे हम हासिल कर सकते हैं, हारा हुआ पैसा को हम कैसे वापस पा सकते हैं, इसके लिए आप परेशान रहते हैं। लेकिन आपको परेशानी रहने की जरूरत नहीं है। आज मैं एक ऐसी अनमोल, एक ऐसी शक्तिशाली, एक ऐसी खतरनाक प्रयोग करने के लिए बताऊंगा जो कि जिससे आप आसानी से जुआ को जीत सकते हैं और जीता हुआ पैसा को आप अपना घर में ले आ सकते हैं। तो ये कैसे होगी, इसकी विधि क्या है, सारे कुछ मैं विस्तार पूर्वक आपको बताने जा रहा हूं। आप मेरे वीडियो पर आखिरी तक बने रहे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक अवश्य कर दे, कमेंट बॉक्स पर जाकर के जय मां लक्ष्मी जरूर लिखे, ताकि माता लक्ष्मी का कृपा से आपको जुए में हारा हुआ पैसा वापस मिल जाए और आप पूरी तरह से जीत को हासिल कर सकते हैं। तो मित्रों, इस वीडियो में ये टोटके को मैं इसलिए लेकर के आया हूं, मेरे पास सैकड़ों लोग आते हैं और बोलते हैं कि मैं जुआ में पैसा हार गया हूं और हमको जो है फिर से वो पैसा को प्राप्त करना है, जुआ में हारा हुआ पैसा को हमको वापस पाना है, तो उसके लिए उपाय बताए। तो मैं आज जो उपाय बताने जा रहा हूं ये बहुत ही शक्तिशाली और आजमाया हुआ और प्रयोग किया हुआ उपाय आपको बताने जा रहा है। अगर इस उपाय को अगर आप कर लेते हैं तो निश्चित तौर से आपको जुए में कोई हरा नहीं सकता है और आप जुए को जितने भी जुआरी लोग हैं सबको आप मात दे सकते हैं इस टोटका के माध्यम से। इसमें थोड़ा सा छोटा सा मंत्र का प्रयोग करना होगा और थोड़ा सा वो टोटके को करना होगा। मंत्र कोई लंबा चौड़ा नहीं है, लेकिन इसको विश्वास और आस्था के साथ अगर आप करते हैं तो आप निश्चित तौर से जुए में जीत को हासिल कर सकते हैं। लेकिन इस टोटके को किसी को बताना नहीं है, बिना बताए हुए इस क्रिया को करना है। आखिर इसको कब करना है, इस टोटके को किस समय करना है और उसको क्या करना है, उसके तरीका सारे कुछ मैं बताने जा रहा हूं। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए होंगे या मेरे वीडियो पहली बार आए होंगे तो आपके मोबाइल स्क्रीन पर लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा दे और बगल में बेल घंटी को भी जरूर प्रेस कर दे, ताकि आप हमारे सारे तंत्र मंत्र टोने टोटके को आप हासिल कर सकते हैं और उसको आपको ज्ञान को प्राप्त करके आप अपना फायदे के लिए उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो इसको करना क्या है मित्रों, किसी भी रविवार के दिन या अमावस के दिन में या अमावस्या की रात में ये क्रिया को करना है। करना यह है कि आपको करना है रविवार के दिन में या अमावस्या के दिन में आपको लेना होगा कुम्हार के चाक का मिट्टी। जो कुम्हार लोग जो मिट्टी का बर्तन बनाते हैं वो चक्री में लगा करके उस मिट्टी को लगा करके बनाते हैं, तो उसका मिट्टी आपको थोड़ा सा प्राप्त करना होगा। या आप मांग करके ले लीजिए या उससे आप खरीद करके ले लीजिए। अगर खरीद करके अगर आप लेते हैं तो जो पैसा बोले बिना मोल भाव किए आप उसको पैसा दे दीजिएगा और उस मिट्टी को वहां से ले लीजिएगा। अगर आपको वह धागा अगर मिल जाए, जो मिट्टी का बर्तन बनाते हुए धागा का प्रयोग करके उस मिट्टी को काटते हैं, अगर वो धागा आप अगर चुपके से वहां से अगर आप प्राप्त कर लेते हैं किसी को बताए हुए बिना, तो वो बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही खतरनाक चीजें हैं। उस टोटके के द्वारा आपको वशीकरण से लेकर के आप जुआ भी जीत सकते हैं। तो उसको प्राप्त कर लेना है और प्राप्त करके आपको थोड़ा सा लेना होगा लाजवंती का जड़, जिसको हम लोग छुई मुई का पौधा बोलते हैं, उसकी जड़ी को लेना है। उस जड़ी को लेकर के उसको 4 टुकड़ा आपको बना देना, 4 टुकड़ा काट करके बना देना है। उसके बाद करना है ये कि आपको एक हरे रंग का कपड़ा लेना होगा, हरा कलर का कपड़ा लेकर के आप पूजा स्थान में उस जड़ी को रख दीजिएगा, कुम्हार के चाक का मिट्टी को रख दीजिएगा। अगर आप उस सूता को प्राप्त किए हैं तो सूता को भी उसको रख दीजिएगा। अगर सूता आपको नहीं मिला या धागा नहीं मिला तो कोई बात नहीं है, आप उस हरे रंग के कपड़े के ऊपर में कुम्हार के चाक का मिट्टी और लाजवंती की जड़ को रख देना है और उसको रख करके आप उसके ऊपर 2 पीस लौंग, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए 2 पीस लौंग उसके ऊपर में रख दीजिएगा। रख करके पूजा स्थान में उत्तर दिशा की तरफ चेहरा करके रात को 11 बजे के बाद ये मंत्र बोलिएगा, ओम श्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमो नमः, ओम श्रीम श्री महालक्ष्मी नमो नमः, ओम श्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमो नमः। बस इस मंत्र को आपको 108 बार बोल करके सारे सामग्री को आपको जो है उसके अंदर हरे रंग के कपड़े के अंदर में रख करके हरे रंग का धागा से, मतलब हरा कलर का धागा से उसको लपेट करके आप जहां भी जाते हैं लॉटरी का टिकट काटने के लिए या सट्टा को खेलने के लिए या जुआ जीतने के लिए जब जाते हैं तो उसको दिल के पॉकेट में रख लीजिए, यानी जेब का ऊपर पॉकेट में बाएं तरफ आप उसे रख लीजिए और रख करके आप जुआ खेलने के लिए जाइए। देखिए आपका जुआ में जीत होगी, आपका जुआ में जीत हासिल होगी और हारा हुआ पैसा को आप जीत प्राप्त कर सकते हैं इस टोटके के द्वारा। ये बहुत ही शक्तिशाली टोटके हैं, लेकिन आस्था और विश्वास के साथ कीजिए, बिना किसी को बताए हुए इस क्रिया को करना है और बिना मोल भाव का जो है उस कुमार के चाक का मिट्टी को आपको प्राप्त करना है। उसके बाद इस प्रयोग को करें, एकदम निश्चित तौर से आपको सफलता मिलेगी और आपका किस्मत चमकने लगेगी और आपके पास में आकस्मिक धन की प्राप्ति होने लगेगी। इसी आशा और उम्मीद के साथ फिलहाल मैं आपसे विदा लेता हूं। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल, जय माता रा। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और आप अपने मित्रों के बीच, अपने दोस्तों के बीच, अपने रिश्तेदारों के बीच इस वीडियो को पहुंचाएं ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिले। मैं इसी आशा और उम्मीद के साथ फिलहाल मैं आपसे विदा लेता हूं।